हेलो जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSB head constable ministerial के बारे में। SSB Hcm की वैकेंसी 2021 में आई हुई थी। बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि उसका फिजिकल कब तक लिया जाएगा या उसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं आपको सारी जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ SSB Hcm के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो ये देखिए SSB head constable ministerial का जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। यहाँ देखिए टोटल वैकेंसी के बारे में दिया गया है। टोटल वैकेंसी यूआर के लिए सैंतालीस है, ईडब्ल्यूएस के लिए ग्यारह है, ओबीसी के लिए छब्बीस है, एससी के लिए इक्कीस है, एसटी के लिए दस है। टोटल वैकेंसी एक सौ पंद्रह है। उसके बाद चलिए नीचे चलते हैं, देखते हैं इसमें जो क्वालिफिकेशन था टेन प्लस टू था, अठारह से पच्चीस साल इसमें जो है एज रखी गई थी। साथ ही साथ इसमें टाइपिंग भी था। इंग्लिश से अगर आप टाइपिंग दे, टाइपिंग देते हो तो पैंतीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए इंग्लिश, अगर हिंदी से देते हो तो तीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए। तो जब आपने अप्लाई किया होगा तो देख लिया होगा ये ये सब चीज़। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसका जो है सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, वो ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखिएगा, अच्छे से समझिएगा। यहाँ पर देखिए सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में दिया गया है। सबसे पहले आपका जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट मतलब रनिंग, आपका रनिंग जो है सोलह सौ मीटर का होगा छः मिनट में, one point six kilometre in six minute thirty second male के लिए। फीमेल के लिए आठ सौ मीटर की रनिंग होगी चार मिनट में। और फिर उसके बाद जो आप रनिंग क्वालिफाई कर लेते हैं तब आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट मतलब पीएसटी होगा, हाइट वेट और चेस्ट होगा आपका। और इसके बाद फिर जो आपका हाइट कितना रहना चाहिए, तो जो भी इन सब देखिए दो नंबर और तीन नंबर जो भी कैटेगरी जैसे एसटी हो गया या फिर for Garhwalis, Kumaonis, Gorkhas, Dogras, Marathas and candidates belonging to states of Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh, मतलब जिस भी स्टेट का यहाँ पे नाम दिया गया है इन सबको छोड़ के आते हैं तो आपका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए मेल के लिए और फीमेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर। चेस्ट सतहत्तर रहना चाहिए, फुलाव के साथ जो है पाँच सेंटीमीटर मतलब बेरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। नॉर्मल सतहत्तर और फुला के जो है बेरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। बाकी यहाँ देखिए जिनको रिलैक्सेशन दिया गया है दो नंबर और तीन नंबर बताया गया है कि जो गढ़वालीज या फिर इन सब स्टेट से आते हैं उनका एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए। बाकी चेस्ट में छूटने हैं, चेस्ट सतहत्तर से पाँच फुला के साथ मतलब बेरासी रहना चाहिए मेल के लिए। उसके बाद एसटी के लिए भी देखिए हाइट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है और मिनिमम चेस्ट इनके लिए छिहत्तर है और एक्सपेंसिव एक्सपेंशन के साथ जो है पाँच मतलब कि इसका है इक्यासी सेंटीमीटर। उसके बाद ये समझ गए आप। उसके बाद बात करते हैं इसके रिटर्न एग्जामिनेशन के बारे में। इसका देखिए सेकंड मतलब दूसरा जो है प्रोसेस, सेक्शन प्रोसेस में दूसरे नंबर पे आपका होगा रिटर्न एग्जामिनेशन। आपका कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट होगा। यहाँ पे देखिए दो घंटे का आपका एग्जाम होगा, सौ क्वेश्चन रहेगा, सौ मार्क्स का रहेगा, जिसमें कि देखिए आपका जनरल नॉलेज रहेगा पच्चीस मार्क्स का, मैथमेटिक्स पच्चीस मार्क्स का, रीजनिंग पच्चीस मार्क्स का, हिंदी या इंग्लिश पच्चीस मार्क्स का। तो यही आपका रहने वाला है, मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस और हिंदी चाहे English. Minimum qualifying marks will be मतलब पचास परसेंट रखा है general, EWS, OBC, ex serviceman वालों के लिए कम से कम इतना आपको जो है क्वालिफाई करने के लिए एग्जाम को इतना मार्क्स फिफ्टी परसेंट मार्क्स आना चाहिए। एससी एसटी के लिए पैंतालीस परसेंट रखा गया है। उसके बाद जो है देखिए आपका स्किल टेस्ट और टाइपिंग है। तीसरे नंबर पे जो आपका होगा स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट होगा। आपको एग्जाम के साथ साथ जो है टाइपिंग टेस्ट की तैयारी अच्छे से करनी है। टाइपिंग क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद जो होगा आपका मेडिकल और डीवी होगा, documentation and detail medical examination. मतलब अगर एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं आप, स्किल टेस्ट, टेस्ट क्वालिफाई कर लेते हैं, फिजिकल क्वालिफाई कर लेते हैं, तो आपका जो है यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंटेशन मतलब मेडिकल होगा और डीवी होगा एक ही साथ। उसके बाद अगर मेडिकल में कोई समस्या आती है तो यहाँ पे देखिए पाँच नंबर में जो दिया गया है आपका रीमेडिकल का भी इसमें आपको चांस दिया जाएगा। अगर कोई समस्या वैसी आ जाती है तो आपको रीमेडिकल में फिर से बुलाया जाएगा। तो आपका आपको उसके लिए टेंशन नहीं लेना है कि आपको जो है मेडिकल में अगर कोई समस्या है तो एक बार में ही बाहर कर दिया जाएगा। नहीं, इसमें रीमेडिकल का भी ऑप्शन है, मेडिकल में कोई समस्या आएगी तो आपको रीमेडिकल में भी बुलाया जाएगा। बाकी इसमें हाइट के अकॉर्डिंग वेट होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, कितना होना चाहिए, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ देखिए ये सब एनेक्सर दिया हुआ कि डॉक्यूमेंट जो आपका किस फॉर्मेट में बना रहना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए हाइट के बारे में दिया गया, ये फीमेल्स के लिए और यहाँ पे देखिए मेल के लिए है कि आपका हाइट के अकॉर्डिंग वेट जो है कितना होना चाहिए। अगर आपकी हाइट यहाँ पे देखिए हाइट इन सेंटीमीटर, मतलब आपका हाइट अगर एक सौ चौंसठ से पैंसठ सेंटीमीटर है तो आपका जो है अठारह से बाईस साल साल अगर एज है तो साढ़े उनचास से साढ़े साठ के जी तक आपका जो है, सॉरी अगर एक सौ, हाँ, एक साढ़े उनचास से साढ़े साठ के जी तक आपका वेट होना चाहिए। अगर आपके तेईस से सत्ताईस साल के बीच में है तो आपका जो है साढ़े इक्यावन से साढ़े बासठ के जी तक होना चाहिए। अगर आपकी हाइट एक सत्तर है तो अठारह से बाईस साल के कैंडिडेट का मतलब बावन से चौंसठ के जी तक रहना चाहिए और सत्ताईस से तेईस से सत्ताईस साल के कैंडिडेट का चौवन से छियासठ के जी तक होना चाहिए। मतलब इससे ज़्यादा अगर कम है तो आपका हाइट के अकॉर्डिंग वेट कम है, आपको मेडिकल में समस्या आ सकती है, तो मेडिकल के टाइम तक आपका जो हाइट के अकॉर्डिंग वेट इतना होना चाहिए। तो शायद आप लोग समझ गए होंगे। फिर भी अगर कोई भी आपको डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। अब बात करें कि इसका फिजिकल कब तक हो सकता है, एडमिट कार्ड कब तक जारी हो सकता है, तो इस भर्ती को जो है पूरा करना है इस साल के अंत तक में। उसके पहले तो सारा प्रोसेस करना ही होगा। तो अभी मान के चलिए आपका फरवरी ख़त्म होने वाला है, आपका मार्च में नहीं अगर होता है तो अप्रैल तक में आपका एडमिट कार्ड ज़रूर जारी हो जाएगा। मई तक आपका फिजिकल कंडक्ट करा लिया जाएगा और फिर धीरे धीरे आपका दिसंबर के पहले तक आपका जो है सारा प्रोसेस कंप्लीट करा लिया जाएगा। क्योंकि एसएसबी की तरफ से एक ट्रेनिंग की लिस्ट आई थी जिसमें कि इसका भी जिक्र था कि आपका ट्रेनिंग जो है दिसंबर तक में स्टार्ट हो जाएगा, तो उसके पहले जो है भर्ती को पूरा करना बहुत ज़रूरी है। तो उसके पहले तक आपका भर्ती पूरा हो जाएगा। इसलिए आप लोग तैयारी अच्छे से करते रहिए क्योंकि आपको टाइम नहीं मिलेगा। अगर एक बार एडमिट कार्ड जारी हो गया तो जस्ट बाद आपका एग्ज़ाम भी ले लिया जाएगा फिजिकल के बाद, उसका आपका जो है टाइपिंग भी ले लिया जाएगा, आपका टाइमिंग नहीं दिया जाएगा। तो आप लोग पहले से ही तैयारी करें अगर आपको सिलेक्शन लेना हो तो। बाकी आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। और जिन भी कैंडिडेट्स को ऐसा डाउट है कहीं भर्ती रद्द तो नहीं होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं, भर्ती रद्द नहीं हुई है। इसका फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड बहुत जल्द जारी होने वाला है। आप लोग तैयारी बस अच्छे से करते रहिए। कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट में पूछिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।